हे गाईस वेलकम बैक टू दे न्यू वीडियो दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 3 स्मार्ट फोनों के बारे में जो कि आपको 20 रेके प्राइस पॉन पर देखने को मिल जाएंगी जिनके अंदर आपको किसी फीचर को लेके नेक्स लेवल के देखने को मिलने वाले हैं तो दोस्तों इस प्राइस पॉन पर अगर आप एक निव फॉन बाय करने की सोच रहे हो तो आपने सही वीडियो पर क्लिक क्या है आप इस वीडियो को लाज तक पूरी देख लेना आपके साइड आउड के लिए हो जाएंगे कि आपको 20 अगर के प्राइस पॉन पर कौन सा फॉन परचेस करना चाहिए आपके लिए कौन सा फॉन बैस्ट रहने वाला है तो दोस्तों बेना टाइम इस की वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट और बात कर लेते हैं फर्स्ट फॉन के बारे में चुकि रहने वाला बन प्लस की तरफ से बन प्लस नॉट सी थी लाइट 5G दोस्तों इस फॉन के अंदर आपको काफी ची आल्टेमेट डिजाइन देखने को मिल जाएगा आपको चिपशेट देखने को मिल जाएगा फीचर भी आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाएगे बात कर लेते हैं डिस्पेले के बारे में फॉन के अंदर आपको 6.72 इंचिस का आईपैस एल्सी डिस्पेले पैनल देखने को मिलेगा 128 इंचिस की पीक ब्राइटनेट 87.1% का स्कीन डिस्पेले के अंदर कोर्न गोलाग्रास का प्रोड़क्शन दिया गया है साथी में आपको बात कर लेते हैं चिपशेट के बारे में फॉन के अंदर आपको ओक्टा को का कॉलकॉम आपको बात कर लेते हैं बेरेंट के बारे में फॉन के अंदर आपको 128 GB प्लस 8 GB रहां का बेस्ट मेंट दिया गया है मैं केमरा आपको टीपल सेटर्प की साथ देखने को मिलेगा रेर केमरा बनाट 8 मेगा फिक्सल का 2 मेंगा पसल का मैक्रो केमरा आपको सिंगल सेटर्प के साथ देखने को मिलेगा 16 मेंगा फिक्सल का 3.5 का जैक फॉन के अंदर दिया गया है यह सबी की बात करें तो आपको टैप से देखने को मिलेगी 2.0 बिद ओटीजी कनेक्ट साइड मांटन फिंगर प्रेंट सेंसर देखने को मिलेगा फॉन के अंदर फॉन क्युक्त छार्जिंह को अब बात कर लेते हैं फॉन के बारे में प्लास्टिक की देखने को मिलेगे गिलास यदिस्प्लेगा 195 ग्राम का बेट है 8.3 mm की थिखनी से है तो दोस्तो इस फॉन को आप डेफिनिटी चेक आउट कर सकते हो अब बात कर लेते हैं इस रिष्ट के सेकेंड स्मार्ट फॉन के बारे में चुक्कि रहने वाला रियलमी की तरफ से रियलमी 10 प्रो 5G दोस्तो इस फॉन के अंदर आपको काफिछी डिजाइन देखने को मिलेगी काफिछी तगणा पाफू चिप्सेट देखने को मिल जाएगा बात कर लेते हैं डिस्पेले के बारे में फॉन के अंदर आपको 6.72 इंचिस का IPS LCD दिस्पेले पैनल देखने को मिलेगा जिसकी स्क्रीन को स्मूथ करेगा 120 इसेकर रिफ्रेस्टेट 680 नीट्स की पीक ब्राइट नेट्स 89.8 परसेंट का स्क्रीन दू बादी रेसियो बात कर लेते हैं चिप्सेट के बारे में फॉन के अंदर आपको OctaCore को Qualcomm Snapdragon 695 5G के प्रोसेट देखने को मिलेगा जो की 6nm के साथ आता है Android 13 पर बेज्ट है Realme UI 4.0 का X-Pen देखने को मिलेगा साथी में आपको बात कर लेते हैं variant के बारे में फॉन के अंदर आपको 128GB प्लस 6GB RAM का बेसमेंट देखने को मिल जाएगा में केमरा आपको डल शेटप के साथ देखने को मिलेगा रेर केमरा 18MP का टू मेंगा प्सेटर डैप्थ LED फिलज देखने को मिलेगी में केमरे के अंदर में केमरे से आप 1080p y ठेटप से मेंगे सेटर मीडियो रिकॉर्ट कर पाऊगी सेल्फी केमरा आपको सिंगल सेटप के साथ देखने को मिलेगा 16 मेगा फिक्सल का 3.5 का जैक फॉन के अंदर दिया गया है USB की बात करें तो आपको Type-C देखने को मिलेगी 2.0 फॉन के अंदर आपको Side Mountain Fingerprint Sensor देखने को मिलेगा 5000 अमेंज की बैटरी दी गई है जोकि सपोर्ट करेंगी 33 बार्ट फार्ट चार्जिंग को 29 मिट मां आप इस फॉन को 50% इली चार्ज कर पाऊगी बात कर लेते हैं फॉन के Anthos score के बारे में फॉन के अंदर आपको 4 lakh plus around Anthos score देखने को मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं फाइनली फॉन की build quality के बारे में फॉन के अंदर आपको backgram दोन प्लास्टिक के देखने को मिलेंगे गिलास की production display के अंदर है 190 ग्राम का बेट है 8.1 mm की तिकनी से है तो दोस्तो इस पॉन को भी आप definitely check out कर सकते हूँ अब बात कर लेते हैं इस रिष्ट के 3rd smartphone के बारे में चोकि रहने वाला Samsung की तरफ से Samsung Galaxy A23 5G दोस्तो इस पॉन के अंदर आपको काफी ची design देखने को मिलेंगे डिस्पेली के अंदर कोर ने गोले glass 5 को परटक्शन दिया गया है बात कर लेते हैं चिपसेट के बारे में फॉन के अंदर आपको OctaCore को Qualcomm Snapdragon 695 5G के प्रोस्तर देखने को मिलेगा जो की 6 nanometer के साथ आता है Android 12 पर बेज़्ट है upgrade to Android 13 देखने को मिल जाएगा बात कर लेते हैं variant के बारे में फॉन के अंदर आपको 64GB प्लस 4G वर्यम का basement देखने को मिलेगा man camera आपको quad setup के साथ देखने को मिलेगा real camera 50 megapixel का bit OS के साथ 5 megapixel का ultra wide, 2 megapixel का macro, 2 megapixel का depth LED flash देखने को मिलेगी man camera के अंदर man camera से आप 1080p wide head tip से maximum video record कर पाऊगी selfie camera आपको single setup के साथ देखने को मिलेगा 8 megapixel का, 3.5 का jack फॉन के अंदर दिया गया है USB की बात करें तो आपको type C देखने को मिलेगी 2.0 side mount and fingerprint sensor देखने को मिलेगा फॉन के अंदर 5.3 cameras की battery है जो कि support करेगी 25 bar fast charging को बात कर लेते हैं phone के color screen के बारे में phone के अंदर आपको first canal देखने को मिलेगा black second जो मिलने वायट और third जो मिलने वाला पीच और fourth जो मिलने वाला आपको blue बात कर लेते हैं Anthology स्कोर के बारे में phone के अंदर आपको 3Like+, एरांड एंदße स्कोर देखने को मिल चाहेगा अब फॉन के बात कर लेते हैं फॉन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में फॉन के अंदर आपको बैक फिर हम दोने प्लास्टिक के देखने को वलेंगे डिस्पले के अंदर गोडले इलास 5 को प्रोडक्शन दिया गया है 197 ग्राम का बेट है 8.4 mm की थिकनी से है तो दोस्तो इस पॉन को भी आप डेफिनिटी चेक आउट कर सकते हूँ तो आई होब कि आपको वीडियो पसंद आईए हो और इन फॉन में से जो इफॉन आपको ज्यादा बैस्ट लगाओ उस पॉन को अपनी ने ने पॉडियो के हिसाब से कंसिडियेट कर सकते हूँ वीडियो आपको ज़रा भी इन्फॉर्मेट्व लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना कमेंट्स कर देना और अपनी दोस्तों में ज्यादा सायर कर देना तो चलिए गाज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आपको खयार रखेगा और थोड़ा सा हमारा भी